नमस्कार दोस्तों, LEARNING UNIVERSE में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे भारत के मुख्य बंदरगाहों के बारे में। तो हम लोग ये जानते हैं कि भारत में कितने बंदरगाह हैं और वो किस किस राज्य में हैं, उन, उनके नाम क्या हैं। भारत में जो है इस समय टोटल तेरह बंदरगाह हैं जो कि बड़े हैं। बड़े बंदरगाह तेरह हैं, बड़े बंदरगाह तेरह हैं। हम ये जानते हैं, चूँकि परीक्षाओं में ये पूछ लिया जाता है कि बंदर कौन सा बंदरगाह किस राज्य में है, तो इधर बंदरगाह आपका दे देगा और इधर आपको मिलाने के लिए दे देगा किस राज्य में है। कभी-कभी ये पूछ लेता है कि ये बंदरगाह का क्या नाम था पूर्व में, इस समय क्या नाम है। मिलाने के लिए सवाल आते हैं, एक दो एक दो सवाल हर परीक्षाओं में पूछ लिया जाता है, चाहे वो बड़ी परीक्षा हो चाहे वनडे परीक्षा हो। तो हम लोग इसको देखते हैं कि कौन सा बंदरगाह किस राज्य में है और ये तेरहों बंदरगाह कहाँ कहाँ अवस्थित हैं। इस मैप पे हम लोग हमको ये जानना है। तो हम लोग ये देखते हैं, ठीक है। अब ये देखिए, पहला बंदरगाह जो हम लोग देखेंगे वो है हाल्दिया। हाल्दिया कहाँ है? वेस्ट बंगाल में है। दूसरा जो बंदरगाह है वो है पारादीप। पारादीप ये उड़ीसा में है। फिर हम लोग देखेंगे कि आंध्र प्रदेश में तीसरा है विशाखापत्तनम। फिर हम लोग देखेंगे एन्नौर और चेन्नई, ये वाला, ये दोनों, ये आपके तमिलनाडु। फिर हम लोग देखेंगे एक तूतीकोरिन, ये भी तमिलनाडु। फिर हम लोग देखेंगे कोच्चि, ये केरला में है। ये मंगलुरु कर्नाटका में है। marmagoa गोवा में है। जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ये कहाँ है? ये आपका मुंबई में है। और एक मुंबई के नाम से भी है, एक मुंबई के नाम से भी है, तो मुंबई में दो हैं। फिर आप हम लोग देखेंगे कि एक जो है कांडला, जिसका नाम है दीनदयाल पोर्ट, ये कहाँ है? ये आपका है गुजरात में। तो टोटल अगर संख्या देखी जाए तो हाल्दिया एक, वेस्ट पारादीप दो, विशाखापत्तनम तीन, एन्नौर चार और ये चेन्नई का पाँच, तूतीकोरिन छः, कोच्चि सात, बेंगलुरु आठ, marmagoa नौ, जवाहरलाल नेहरू दस, मुंबई ग्यारह और ये दीनदयाल पोर्ट कांडला बारह। ये बारह तो हो गए राज्यों से, इधर के राज्यों से। एक आपका यहाँ पोर्ट ब्लेयर में है, अंडमान निकोबार में। तो टोटल किल कितने हो गए? टोटल हो गए तेरह। अब दो चीज़ें, दो चीज, दो लोग, दो, दो बंदरगाहों का नाम चेंज हुआ है। ये जो कांडला है, कभी-कभी परीक्षाओं में पूछ लिया जाता है कि कांडला बंदरगाह किस राज्य में है, तो कांडला बंदरगाह यानी पोर्ट जिसे हम लोग कहते हैं वो गुजरात में है। इसका नया नाम हो गया है दीनदयाल उपाध्याय यानी दीनदयाल पोर्ट ट्रस्ट। दूसरा जो है ये मुंबई वाला जो है, इसका नाम है, इसका नाम क्या है? इसका नया नाम जो है वो है नहा, इसका पुराना नाम था नहावा सेवा, नहावा सेवा, नया नाम इसका हो गया है जवाहरलाल नेहरू, मतलब नाम बदल दिया गया था, जवाहरलाल नेहरू पोर्ट हो गया था। और ये जो बेंगलुरु है, कहीं कहीं इसको लिखा रहता है न्यू मैंगलोर, तो न्यू मैंगलोर। तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा, टोटल भारत में तेरह बड़े बंदरगाह हैं। टोटल भारत में कितने बंदरगाह हैं? टोटल भारत में आपका तेरह बड़े बंदरगाह हैं। उनकी परिस लो, लोकेशन हम मैंने आप लोगों को बता दिया है। आपका हल्दिया, पारादीप, विशाखापत्तनम, एन्नौर, चेन्नई, तूतीकोरिन, कोच्चि, न्यू मैंगलोर, marmagoa, जवाहरलाल नेहरू, एक यहाँ पे मुंबई का भी है दीनदयाल यानी कांडला, और एक आपका यहाँ पे है अंडमान निकोबार का पोर्ट ब्लेयर। तो ये तेरह बड़े बंदरगाह हमारे हैं। बंदरगाहों के बारे में हम हम लोगों ने जान लिया। धन्यवाद।